हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज हम बात करेंगे Anharmonic Oscillator पे। अभी तक हमने जो पढ़ा वो था हार्मोनिक ऑसिलेटर। हार्मोनिक ऑसिलेटर में क्या हम करते हैं, हम ये सोचते हैं कि एक मॉलिक्यूल जो है ये अगर इक्विलिब्रियम डिस्टेंस पे है, मतलब इसकी बॉन्ड लेंथ ये है, इस बॉन्ड लेंथ से ये बढ़ भी सकती है लेंथ, यानी स्ट्रेच भी हो सकता है और ये कम भी हो सकता है, यानी कंप्रेस भी हो सकता है। यानी यहाँ पे लेंथ बढ़ रही है, यहाँ पे लेंथ कम हो रही है, ठीक है, इसको हम बोलते हैं वाइब्रेशन। लेकिन ये वाली जो वाइब्रेशन है ये हमने कंसिडर किया था कि ये हार्मोनिक वाइब्रेशन है, यानी मॉलिक्यूल स्ट्रेच हो रहा है फिर वापस आ रहा है, स्ट्रेच हो रहा है फिर वापस आ रहा है, ठीक है। और हार्मोनिक ऑसिलेटर जो है ये हुक्स लॉ फॉलो करता है, यानी यहाँ पे जो डिस्प्लेसमेंट होता है, डिस्प्लेसमेंट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल इसका रेस्टोरिंग फोर्स होता है, यानी जितना ही डिस्प्लेस होगा उतना ही रेस्टोरिंग फोर्स इसको वापस लाएगा। हम ये सोचते हैं, लेकिन हार्मोनिक ऑसिलेटर में यानी हम ये कंसिडर करते हैं कि जो एच सी एल है, एच सी एल सपोज ये डायटोमिक मॉलिक्यूल है, तो ये जब वाइब्रेट करता है तो ये हार्मोनिकली वाइब्रेट करता है, यानी इसमें स्ट्रेचिंग होगी, यानी ये ऐसे बनाएगा एच सी एल, या इसमें ये कंप्रेशन होगा, यानी एच सी एल ऐसे बनाएगा, यानी इसकी बॉन्ड लेंथ कम होगी, यहाँ पे बॉन्ड लेंथ बढ़ गई, यहाँ पे बॉन्ड लेंथ कम हो गई। क्लियर? तो इसको कहूँगा मैं कि ये जो वाइब्रेशन है ये हार्मोनिक वाइब्रेशन है। लेकिन जो हार्मोनिक वाइब्रेशन है ना वो हाइपोथेटिकल वाइब्रेशन है, ये मैं समझा दूँगा आपको, ये याद रख लेना। और ये जो बॉन्ड लेंथ है, जिसे हम बॉन्ड लेंथ कहते हैं, ये हम लेते हैं, ये जो बॉन्ड लेंथ है ये इक्विलिब्रियम डिस्टेंस है, या मैं बोलूँगा कि ये इक्विलिब्रियम इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस है, यानी वो डिस्टेंस जहाँ पे एनर्जी मॉलिक्यूल की मिनिमम हो जाती है, इसको कहूँगा मैं आर इक्विलिब्रियम, ठीक। और ये जो लेंथ ज़्यादा हो रही है, कम हो रही है या कम हो रही है, इसको हम सीधा कहेंगे आर, यानी जनरल जो लेंथ बढ़ रही है या कम हो रही है। ये समझ में आया? अब हम यहाँ पे देखते हैं, <coughs> मैं आपको सिंपली बताता हूँ। मान लीजिए ये है पोटेंशियल एनर्जी, बताऊंगा मैं आपको पोटेंशियल एनर्जी, और ये है बॉन्ड लेंथ। क्लियर? यानी ये है पोटेंशियल एनर्जी, या एनर्जी बोलूँगा, और ये लूँगा मैं बॉन्ड लेंथ यानी आर, या इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस लेंगे सिंपली। देखो जब मैं यहाँ से लेके यहाँ तक लेता हूँ, इसको मैं दूसरे कलर से दिखाता हूँ। मान लीजिए ये कलर है, यहाँ से लेके यहाँ तक मान लीजिए इसका ये जो लेंथ है This is bond length, यानी जब बॉन्ड मिनिमम एनर्जी में रहेगा तब हम इसको बोलेंगे कि ये पॉइंट जो ये इसका बॉन्ड लेंथ है, या मैं इसको बोलूँगा ये आर इक्विलिब्रियम है, इसको कहूँगा मैं ये आर है, ये है आर इक्विलिब्रियम। समझ में आया? यहाँ पे एनर्जी सबसे कम। मान लीजिए ये ऐसे है मॉलिक्यूल, ये है इसकी बॉन्ड लेंथ, राइट। अब ये बॉन्ड ऐसे स्ट्रेच हो रहा है, यानी वाइब्रेशन कर रहा है, या और वाइब्रेशन कर रहा है, या और वाइब्रेशन कर रहा है। इसी तरह से ये कंप्रेस भी हो सकता है, ये ऐसे कंप्रेस होगा, ये ऐसे कंप्रेस होगा, या ऐसे कंप्रेस होगा, राइट। अब देखो, इस नॉर्मल बॉन्ड लेंथ से अगर हम मॉलिक्यूल को स्ट्रेच करेंगे तब भी पोटेंशियल एनर्जी बढ़ती है, इसको कंप्रेस करेंगे तब भी पोटेंशियल एनर्जी बढ़ती है, ये याद रखना। यानी आर इक्विलिब्रियम जो है, आर जब इससे छोटा होता है, आर जब आर इक्विलिब्रियम से छोटा होता है तब भी पोटेंशियल एनर्जी बढ़ जाती है, वी बढ़ जाता है। और आर जब आर इक्विलिब्रियम से बड़ा होता है तब भी पोटेंशियल एनर्जी बढ़ती है। क्लियर? चाहे, चाहे आप इसको स्ट्रेच करो या कंप्रेस करो, दोनों सूरतों में पोटेंशियल एनर्जी बढ़ती है। अब मान लीजिए हमने इसको स्ट्रेच किया, पोटेंशियल एनर्जी ऐसे बढ़ी, राइट। हमने इसको कंप्रेस किया, इधर कंप्रेस किया तो पोटेंशियल एनर्जी तब भी बढ़ी, यानी पहले ये वाला लेवल चला गया, उसके बाद में फिर से हमने इसको स्ट्रेच किया और एनर्जी बढ़ी, फिर से कंप्रेस किया और एनर्जी बढ़ी, फिर से स्ट्रेच किया और एनर्जी बढ़ी, फिर से कंप्रेस किया और एनर्जी बढ़ी, राइट। ये बढ़ती जाएगी तो हमें इस तरह का ग्राफ मिलेगा, ये पैराबोला ग्राफ। समझ में आया ना? क्लियर? या मैं ऐसा बोलूँगा कि ये जो पहली एनर्जी लेवल है इसकी, ये यानी यहाँ पे स्ट्रेचिंग, यहाँ पे कंप्रेशन, ये होगा, फिर ये दूसरी एनर्जी लेवल में जाएगा, फिर तीसरी एनर्जी लेवल में जाएगा, ऐसे so on. These are different energy levels. लेकिन हर एक एनर्जी लेवल में चाहे कंप्रेशन हो या स्ट्रेचिंग हो, ये मॉलिक्यूल फिर से अपनी जगह आता है, यानी ये हार्मोनिकली बिहेव करता है। ये हमने अभी तक पढ़ा, ठीक। इसमें जो ये पहली एनर्जी लेवल है, ये वाली एनर्जी लेवल, इसको बोलूँगा मैं we zero, ये we one, ये we to, ठीक, we equal to, ये we equal to three, ये we equal to four. समझ में आया? और इसमें हमने ये भी पढ़ा था कि डेल्टा we जो रहता है, यानी चेंज इन we, यानी vibrational quantum number, that is equal to either plus one या फिर माइनस वन, यानी प्लस माइनस वन। यानी यहाँ पे जो ट्रांजिशन होगा ये यहाँ से यहाँ होगा, यहाँ से यहाँ हो सकता है, यहाँ से यहाँ हो सकता है, और यहाँ से यहाँ हो सकता है, यहाँ से यहाँ हो सकता है, यहाँ से यहाँ हो सकता है। यही हमने देखा था। क्लियर?
ऐसे केस में हमने क्या किया, हमने इसको एज हार्मोनिक ऑसिलेटर मॉलिक्यूल को ट्रीट किया, फॉर एग्जांपल एच को। अब अगर मैं इसके ऊपर एनर्जी डालता हूँ, मान लीजिए यहाँ पे एनर्जी पड़ गई, तो ये मॉलिक्यूल यहाँ से यहाँ चला जाएगा, फिर यहाँ से यहाँ चला जाएगा, यहाँ से यहाँ जा सकता है। यानी एनर्जी अगर यहाँ पे पड़ी इस लेवल पे तो ये इस लेवल से इधर जाएगा। अगर इस लेवल के ऊपर मॉलिक्यूल है ऑलरेडी और उसके ऊपर हमने एनर्जी डाल दी इंफ्रारेड रेडिएशन, तो ये इस लेवल से इस लेवल में चला जाएगा, यानी एक्साइट होगा। अगर मॉलिक्यूल इसमें ऑलरेडी है, हमने एनर्जी दे दी तो यहाँ से यहाँ चला जाएगा। लेकिन हमने ये भी कहा था कि ये जो लेवल्स है ना, these are equidistant, यानी इनमें जो एनर्जी डिफरेंस है वो सब में बराबर रहती है, ये कहा था हमने, ठीक है। ये तो हार्मोनिक ऑसिलेटर की बात हो गई। अब हार्मोनिक ऑसिलेटर में हमने ये कहा था कि इक्विडिस्टेंट रहती हैं, तो इसका मतलब इन पे जो भी एनर्जी डालो आप, ये एक ही तरह की एनर्जी एब्जॉर्ब करेगा और ये एक ही तरह तरह का पीक दिखाएगा। यानी जो हमको स्पेक्ट्रम मिलेगा, स्पेक्ट्रम वो इस तरह का मिलेगा, स्पेक्ट्रम इस तरह का सिंगल पीक। ये हार्मोनिक ऑसिलेटर के लिए हमने सोचा था, ठीक, ये समझ में आया। लेकिन जब हम रियलिटी में देखते हैं, रियल, ये तो हाइपोथेटिकल यानी हार्मोनिक ऑसिलेटर है, हार्मोनिक, लेकिन रियलिटी में क्या होता है, रियल रियलिटी रियलिटी में क्या होता है, जो ग्राफ मिलता है वो हमको इस तरह मिलता है, ये मिल गई एक पीक और उसके साथ में यहाँ पे और एक पीक, यहाँ से यहाँ पे और एक पीक। मैं एच सी एल की बात कर रहा हूँ, एच सी एल में इस तरह का हमें पीक्स मिलती हैं। तो इसका मतलब जो एच सी एल है वो हार्मोनिकली बिहेव नहीं करता। ये हो गई एक बात, समझ में आया ना। और दूसरी बात, हार्मोनिक ऑसिलेटर में क्या करते हैं हम, हम ये सोचते हैं कि इसको जितनी भी एनर्जी दे दो ये वाइब्रेट करेगा वापस आएगा, वाइब्रेट करेगा वापस आएगा। लेकिन जब हम रियलिटी में देखते हैं, अगर आप इसको यहाँ से यहाँ तक एनर्जी दे दोगे तो ये बिहेव करेगा as harmonic oscillator, no problem. लेकिन अगर आप एनर्जी बढ़ाते जाओगे, यहाँ से भी ये एनर्जी बढ़ाते जाऊँगा, यानी स्ट्रेचिंग ज़्यादा होगी, तो एक टाइम ऐसा आएगा कि ये बॉन्ड जो ये ब्रेक हो जाएगा। समझ में आया? ये बॉन्ड होगा ब्रेक। ये नहीं, ये रियल ग्राफ है, रियल ग्राफ ये इस तरह का है। ये हार्मोनिक ग्राफ है और ये रियल ग्राफ है। ये मैं दिखा दूँगा आपको ये ग्राफ क्या है। अब ये जो लेवल है, ये एनर्जी लेवल जो दिखा रहा हूँ मैं, ये वाली लेवल, मैं बोलूँगा इस लेवल तक, इस लेवल तक मॉलिक्यूल जो यहाँ पे ये हार्मोनिकली बिहेव कर रहा है, ठीक है। ये नहीं, ये यहाँ से यहाँ, ये इंटरमीडिएट लेवल जो है, यहाँ पे ये सिंपल हार्मोनिक ऑसिलेटर है, ये यहाँ से यहाँ तक, यानी यहाँ से यहाँ तक ये बिहेव करता है सिंपल हार्मोनिक ऑसिलेटर।
समझ में आया? लेकिन यहाँ से यहाँ से ऊपर जब हम जाएँगे इस पॉइंट के ऊपर, तो ये बॉन्ड ब्रेक होगा, यानी बॉन्ड जो है वो डिसोसिएट हो जाएगा। क्लियर? यानी अगर हम इसमें एनर्जी ज़्यादा दे देंगे तो ये जो बॉन्ड है, ये मैं यहाँ पे दिखाऊंगा, ये बॉन्ड इस तरह जाएगा ज़्यादा और ये डिसोसिएट होगा। क्लियर? समझ में आया? तो मैं ये कहूँगा कि इंटरमीडिएट लेवल्स में ये हार्मोनिक बिहेवियर दिखाता है, लेकिन हायर एनर्जी लेवल में ये हार्मोनिक बिहेवियर नहीं दिखाता। ये यहाँ से यहाँ ट्रीट करता, यानी यहाँ से यहाँ जब हम जाते हैं तो ये एक्ट करता एज Anharmonic Oscillator. समझ में आया? नहीं समझे? अब दोबारा मैं बोलूँगा, अगर आप कम एनर्जी दोगे, कम एनर्जी लेवल्स में ये स्ट्रेच होगा वापस आएगा, स्ट्रेच होगा वापस आएगा। लेकिन अगर हमने एनर्जी ज़्यादा दे दी है, ज़्यादा एनर्जी दे दी, तो ये बहुत ज़्यादा स्ट्रेच हो गया। यानी अगर ये स्ट्रेचिंग जो है, स्ट्रेचिंग मैं बोलूँगा, अगर यहाँ पे स्ट्रेचिंग ग्रेटर देन 10% हो गया तो यहाँ पे डिसोसिएशन होता है। क्या होता है? डिसोसिएशन, यानी इसमें डिसोसिएशन होगा। क्लियर? इसका मतलब यहाँ से यहाँ तक जो हमने एनर्जी दे दी, यहाँ से यहाँ तक, इसको मैं बोलूँगा ये है डिसोसिएशन एनर्जी, इसको मैं कहूँगा डीई, डिसोसिएशन एनर्जी। क्लियर? और ये जो पोटेंशियल है, ये, ये वाला जो ये हाइपोथेटिकल पोटेंशियल, इसको मैं बोलूँगा ये यहाँ से यहाँ तक, ये हुक्स लॉ पोटेंशियल, इसको यहाँ पे लिखेंगे, ये हुक्स लॉ पोटेंशियल, पोटेंशियल है। और यहाँ पे जो ये असली में होता है, असली में इसको मैं बोलूँगा कि ये वाला जो पोटेंशियल है it is real potential, इसको मैं बोलूँगा ये है रियल पोटेंशियल, ये याद रखना, ठीक है। ये समझ में आया? शाबाश। अब ये ग्राफ जो है मैं थोड़ा सा दोबारा दिखाऊंगा आपको, अलग दिखाऊंगा, ठीक है। यहाँ पे आप इसको ध्यान में रखो। अब मैंने ग्राफ बनाया था ऐसे, ग्राफ बनाया था मैंने पोटेंशियल एनर्जी यानी पीई वर्सेस आर, ठीक। और यहाँ से यहाँ तक मैंने आपको बताया कि यहाँ से यहाँ तक जो डिस्टेंस है, ये वाली डिस्टेंस, ये इक्विलिब्रियम डिस्टेंस है, ये this point, इस पॉइंट के ऊपर अगर आप जाओगे तो आपको ऐसे पैराबोला मिलेगा। अगर आप हाइपोथेटिकली इसको कंसिडर करते हैं आपको हुक्स लॉ पोटेंशियल मिलेगा। लेकिन जब आप रियलिटी में देखते हैं, रियलिटी में जब आप मॉलिक्यूल को वाइब्रेट कराते हैं, एनर्जी देते हैं, वो वाइब्रेट करेगा, यानी वो स्ट्रेच होगा, कंप्रेस होगा, एनर्जी बढ़ती जाएगी, स्ट्रेच होगा, कंप्रेस होगा। लेकिन एक पॉइंट ऐसा आएगा कि अगर आप इसको ज़्यादा स्ट्रेच करोगे तो ये बॉन्ड ब्रेक हो जाता है, ठीक है।
और ये जो एनर्जी हमने यहाँ से यहाँ इतनी दे दी, इसको मैं बोलूँगा ये है डिसोसिएशन एनर्जी डीई, ये याद रखना, ठीक। ये वाली एनर्जी यहाँ से यहाँ तक जो एनर्जी डिफरेंस है, और इस एनर्जी लेवल में यहाँ से यहाँ तक, मैंने यहाँ से यहाँ कहा, यहाँ से यहाँ, ये एज सिंपल हार्मोनिक ऑसिलेटर काम करता है ना, यहाँ पे हार्मोनिक वाइब्रेशन दिखाता है, लेकिन इसके ऊपर ये, इस एनर्जी के ऊपर अगर इससे ज़्यादा हो गई तो ये एनहार्मोनिकली बिहेव करता है। ये जो पोटेंशियल है इसको मैंने कहा था हुक्स लॉ पोटेंशियल, और इसको कहा था मैंने ये है रियल पोटेंशियल आर पी, राइट। अब देखो और एक बात, मेरी तरफ ध्यान से देखना और यहाँ पे बिल्कुल ध्यान से सुनना जो मैं कहना चाहता हूँ। ये जो पोटेंशियल है ना, ये वाला पोटेंशियल, ये रियल पोटेंशियल है, लेकिन ये कहाँ से कहाँ तक है? ये इक्विलिब्रियम डिस्टेंस से लेके यहाँ तक, यानी डिसोसिएशन तक की एनर्जी डिफरेंस आती है। लेकिन हमारा जो मॉलिक्यूल है वो यहाँ बॉटम पे नहीं आता कभी, वो पहले से ही V equal to zero में रहता है, जिसको बोलते हैं हम ज़ीरो पॉइंट एनर्जी। यानी हम जो पोटेंशियल मेजर करते हैं वो पोटेंशियल एक्चुअली यहाँ से यहाँ तक रहता है, ठीक। रियल पोटेंशियल तो ये है, लेकिन मेजर हम ये करते हैं। अब इसको एक्सप्लेन किया मोर्स ने, और उसने एक इक्वेशन भी दे दी जिसको हम कहते हैं मोर्स फंक्शन। तो मोर्स फंक्शन जो है, मोर्स फंक्शन वो हमें एक्सप्लेन करता है एक्चुअली रियल पोटेंशियल, मगर वो एग्जैक्ट रियल नहीं रहता, यानी वो रियल के नज़दीक रहता है। समझ में आया ना? इस पोटेंशियल को बोलूँगा मैं, ये है मोर्स पोटेंशियल। ये हम इस डायग्राम को भी बोलते हैं Morse diagram, Morse potential diagram. ये जो डायग्राम है ना, ये जो ग्राफ है यहाँ पे, इसको बोलते हैं मोर्स पोटेंशियल डायग्राम। इससे हमें पता चलता है कि मॉलिक्यूल किस तरह डिसोसिएट होते हैं और हम इससे डिसोसिएशन एनर्जी निकाल सकते हैं, लेकिन एग्जैक्ट डिसोसिएशन नहीं, यानी हमें रियल पोटेंशियल पता नहीं चलता, लेकिन रियल के नज़दीक हम पहुंचते हैं, इसीलिए हम इसको कहते हैं मोर्स पोटेंशियल। समझ में आया? अब देखो, हम जो कैलकुलेट करते हैं वो हम ये कैलकुलेट करते हैं, ये डिसोसिएशन एनर्जी यहाँ से यहाँ तक, क्योंकि molecule already zero point energy में रहता है, यानी V is equal to zero, V is equal to zero, इसको क्या कहते हैं हम? ज़ीरो पॉइंट एनर्जी। हमने इससे पहले भी पढ़ा है।
क्लियर? यानी when V is equal to zero, the energy possessed by molecule is called zero point energy. समझ में आया यहाँ तक? ये बहुत ही आसान है। तो हम जीरो पॉइंट एनर्जी से लेके यहाँ तक की एनर्जी कैलकुलेट करते हैं, यानी एग्जैक्ट डिसोसिएशन एनर्जी कैलकुलेट नहीं करते। अब मैं अगर आपसे पूछूँ कि डिसोसिएशन एनर्जी क्या है, यानी डिसोसिएशन एनर्जी किसके बराबर रहेगा, तो आप ये बोलेंगे डिसोसिएशन एनर्जी जो है वो बराबर रहेगा एक तो ये डी और दूसरा यहाँ से यहाँ तक, यानी जीरो पॉइंट एनर्जी, यानी dissociation energy is equal to D plus zero point energy. या मैं बोलूँगा actual dissociation energy is equal to calculated dissociation energy जो हम कैलकुलेट करते हैं प्लस जीरो पॉइंट एनर्जी। समझ में आया? ये मैं दूसरे पेज पे लिखूंगा, ठीक। अब मैं यहां पे कहूंगा देयरफॉर एक्चुअल डीई, यानी एक्चुअल डीई जो हम कैलकुलेट नहीं कर सकते वो बराबर रहेगा, किसके बराबर रहेगा? वो बराबर रहेगा मेजर्ड डिसोसिएशन एनर्जी जो हमने मेजर किया, यानी जीरो पॉइंट से लेके ऊपर तक measured potential energy, sorry dissociation, dissociation energy plus Z P E, यानी जीरो पॉइंट एनर्जी। ये याद रहेगा, ये बहुत ही आसान है। और याद रखना जो मोर्स पोटेंशियल है, मोर्स पोटेंशियल उसने एक इक्वेशन दिया मोर्स ने, वो उससे हम कैलकुलेट कर सकते हैं, जिसको हम बोलते हैं मोर्स फंक्शन। यानी मैं ऐसा बोलूँगा मोर्स पोटेंशियल, मोर्स पोटेंशियल ये, लेकिन याद रखना ये मोर्स पोटेंशियल जो है ये प्योर एम्पेरिकल है, एम्पेरिकल, ये, ये हम फिट कर सकते हैं किसी इक्वेशन में, ठीक है। ये एक्सपेरिमेंटल नहीं, ये प्योर एम्पेरिकल है। ये मोर्स पोटेंशियल क्या है? मोर्स पोटेंशियल का मतलब रहता है जो हमने देखा ना अभी ग्राफ, उसमें हमने पोटेंशियल एनर्जी ऐसे ले ली। हम ऐसा बोल सकते हैं कि उसको आप पोटेंशियल बोलो या एनर्जी बोलो, मैं लिखूंगा पोटेंशियल यानी V, V stands for potential, V of R, ठीक है। इसको बोलते हैं मोर्स पोटेंशियल। ये बराबर रहता है dissociation energy into one minus exponential of minus A R minus R E, ये याद रखना, आर माइनस आर ई और इसका होल स्क्वायर। अब ये जो है ये वाला वी क्या है? वी है Morse potential, Morse potential energy या मोर्स पोटेंशियल बोलूंगा मैं इसको। अब डी क्या है? डी, डी है डिसोसिएशन एनर्जी, डिसोसिएशन एनर्जी, अब ए जो है ना, ये ए ये कांस्टेंट है, कांस्टेंट, ये याद रखना। और ये कांस्टेंट डिपेंड करता है बॉन्ड पे, it changes from bond to bond या it changes from molecule to molecule. यानी मैं बोलूँगा ऐसा, it is a constant which varies, varies from molecule to molecule, ये याद रखना, ठीक है। एक मॉलिक्यूल से दूसरे मॉलिक्यूल में ये वेरी होता है। और हम इसको, ये जो है ना, ये इसको हम और एक नाम भी बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं फिटिंग कांस्टेंट, यानी इसका वैल्यू भी एग्जैक्टली नोन नहीं रहता, इसको हम फिट करते हैं इक्वेशन में, जहाँ पे ये फिट हो गया हम मानते यही है। समझ में आया? तो मैं इसका दूसरा नाम भी रखूँगा यहाँ पे, it is equal to fitting parameter बोलूँगा मैं इसको, फिटिंग पैरामीटर, यानी इसका वैल्यू भी नोन नहीं रहता। ये जो है ना, ये वैल्यू, ये जो ए है, ये हम इक्वेशन में फिट करते हैं, जिस मॉलिक्यूल के लिए जहाँ जो वैल्यू फिट होता है वही हम लेते हैं, वो इसका वैल्यू है। अब देखो मेरी तरफ आप ध्यान से देखना, अब हम लगाएँगे कंडीशन। देखो सबसे पहली कंडीशन देखूँगा मैं, ये जो आर है, आर मीन्स कोई भी distance, R equilibrium means equilibrium distance, यानी बॉन्ड लेंथ। समझ में आया? अब देखो मैं मॉलिक्यूल को स्ट्रेच नहीं कर रहा हूँ, मॉलिक्यूल को कंप्रेस नहीं कर रहा हूँ, तो उस कंडीशन में क्या होगा, उस कंडीशन में आर बराबर होगा आर ई की, यानी बॉन्ड लेंथ बराबर रहेगी, वो चेंज नहीं होगी। तो if, if R is equal to R E, तो याद रखना फिर जो पोटेंशियल होगा वो जीरो के बराबर होगा। ये मैं बताऊंगा कैसे, क्योंकि ये ग्राफ में भी हमने देखा, जब नीचे आता है सबसे नीचे वाला पॉइंट, वहाँ पे जो पोटेंशियल रहता है यानी पोटेंशियल एनर्जी रहती है वो जीरो के बराबर रहता है। मैं बताऊंगा कैसे। सपोज ये रख दो दोनों बराबर, ठीक, ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा आर माइनस आर, यानी R equal to R E, ये आर माइनस आर ई क्या किसके बराबर आएगा, ये आएगा बराबर जीरो के, ठीक है। जीरो इंटू ए किसके बराबर आएगा, जीरो के, ठीक, समझ में आया ना। और exponential of zero, exponential of zero is equal to one, समझ में आया, exponential of zero is equal to one. तो फिर ये जो इक्वेशन है, ये वाली इक्वेशन, ये बन जाएगी we are, यानी Morse potential is equal to D, इसको आप एनर्जी भी लिख सकते हैं, is equal to D E, ठीक है, into one minus one raised power two आएगा, ठीक। ये बन जाएगा V R is equal to D E one minus one raised power two, one minus one किसके बराबर है, zero, zero raised power two zero ही, zero into D zero, therefore ये जो we are है, we of are यानी पोटेंशियल, ये बन जाएगा बराबर जीरो की, ये याद रहेगा आपको, ठीक है, क्लियर। ये हो गई एक कंडीशन। अब हम दूसरा एक, इस आर को खींचो, यानी इफ, If R is equal to infinity, infinity का मतलब क्या है, हमने ये लेंथ जो है ये बढ़ा दी, अब बढ़ा दिया तो ये ब्रेक होगा। ब्रेक तो ये अगर टेन परसेंट के से ज़्यादा होगा, ग्रेटर देन टेन परसेंट हो गया बॉन्ड लेंथ ये, तो ये बॉन्ड ब्रेक हो जाता है, जो रियलिटी में ऐसा होता है। लेकिन हार्मोनिक ऑसिलेटर इसको ट्रीट करता है कि ब्रेक नहीं होता, ये वाइब्रेट करते रहता है, इसीलिए यहाँ पे वो फिट नहीं होता। अब हमने अगर इसको स्ट्रेच किया, सपोज हमने इन्फिनिटी तक लेके गए इसको, तब ये ब्रेक हो जाएगा। क्लियर? तो अगर ये इन्फिनिटी तक हो जाएगा तो फिर मैं ऐसा बोलूँगा कि आर को हमने रखा इन्फिनिटी, तो आर माइनस आर ई वो बराबर होगा इन्फिनिटी माइनस आर ई, यानी वो बराबर आएगा इन्फिनिटी की। क्लियर? समझ में आया? और हमारी जो इक्वेशन है, ये वाली इक्वेशन, ये ये वाली जो इक्वेशन है, इसको देखो आप गौर से। हमने रखा इसको infinity, infinity minus R E, infinity ही आएगा, इन्फिनिटी इंटू ए इन्फिनिटी आएगा, और यहाँ पे बन जाएगा ये एक्सपोनेंशियल ऑफ इन्फिनिटी। क्लियर? ये मैं दूसरे पेज पे लिखूंगा। देखो ये थी हमारी इक्वेशन। क्या इक्वेशन है? ये है V, V of R is equal to D E, right, one minus exponential of minus A R minus R E, और इस पूरी का पूरे का होल स्क्वायर है ना, ये लिया था हमने, ठीक। अब अगर हमने लिया था R minus R E, R को रख, रखा हमने infinity, infinity minus R E, infinity ही बराबर आएगा, इन्फिनिटी इंटू ए वो भी इन्फिनिटी आएगा। तो ये याद रखना, एक्सपोनेंशियल ऑफ इन्फिनिटी जो रहता है वो रहता है बराबर जीरो के। तो इसका मतलब ये जो यहाँ पे, यहाँ पे पूरा ये बन जाएगा जीरो के बराबर। देयरफॉर we of are किसके बराबर आएगा? ये बराबर आएगा D E into one minus zero square. One का स्क्वायर वन ही आएगा, one minus zero means one, one का स्क्वायर वन। तो ये बराबर आएगा we are जो है वो बराबर आएगा वी। यानी इसका मतलब ये हुआ कि अगर हमने आर बढ़ा दिया, ज़्यादा बढ़ा दिया, इन्फिनिटी तक लेके गए, तब जो एनर्जी आएगी पोटेंशियल एनर्जी, वो बराबर आएगी डिसोसिएशन एनर्जी की, यानी बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा, उसके बाद में इस पर कोई एनर्जी अप्लाई नहीं होगी। ये समझ में आया? तो ये दूसरी कंडीशन है। क्लियर? अब हम तीसरी एक कंडीशन देखते हैं। If R is, if R is less than R equilibrium, यानी अब हमने मॉलिक्यूल, सपोज ये बॉन्ड लेंथ थी, अब मॉलिक्यूल का बॉन्ड लेंथ हमने कम कर दिया, यानी हमने इसको कंप्रेस किया, तो या कंप्रेस किया तो क्या होगा? देखो नज़दीक आएंगे तो इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्शन होगा, इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्शन होगा तो इससे क्या होगा? इससे पोटेंशियल एनर्जी बढ़ जाएगी, इंक्रीज होगी।
समझ में आया ना? क्लियर? तो पोटेंशियल एनर्जी बढ़ जाएगी। If R is less than R E, electron electron repulsion, repulsion increases, therefore potential also increases, यानी पोटेंशियल एनर्जी आल्सो इंक्रीजेस। ये याद रहेगा ना? शाबाश, ये बहुत ही आसान है। इसका मतलब आर जब, आर जब आर ई के बराबर रहता है, पोटेंशियल एनर्जी बराबर रहता है जीरो, यानी we are जो है वो जीरो के बराबर रहता है। लेकिन जब आर, आर ई के बराबर नहीं रहता है तो उस सूरत में जो पोटेंशियल एनर्जी है वो बढ़ जाता है, वो इंक्रीज होता है। क्लियर? और कभी ये डिसोसिएशन एनर्जी के बराबर होता है तो कभी बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। क्लियर? तो ये समझ में आया। अब जो हमने अभी तक मोर्स पोटेंशियल देखा, मोर्स पोटेंशियल में क्या पढ़ा हमने? हमने पढ़ा कि V of R is equal to D E one minus exponential of A into R minus R equilibrium, ठीक, और इसका होल स्क्वायर, राइट। ये हमने पढ़ा। ये जो इक्वेशन है इसका जब हम सॉल्यूशन निकालते हैं, क्वांटम मैकेनिकल सॉल्यूशन, यानी श्रोडिंगर्स वेव इक्वेशन, जब इस श्रोडिंगर्स वेव इक्वेशन जब इस पे फॉलो करते हैं, वेव इक्वेशन सॉल्यूशन जब हम इस पे लगाते हैं तो इसका जो सॉल्यूशन आता है वो मैं दिखाता हूँ आपको, यानी क्वांटम मैकेनिकल सॉल्यूशन, ठीक है। अब ये जो सॉल्यूशन निकलता है यहाँ पे श्रोडिंगर्स वेव इक्वेशन अप्लाई करने के बाद में इस इक्वेशन का, यानी मोर्स, अ, फंक्शन का, इसको मोर्स फंक्शन बोलूँगा या मोर्स इक्वेशन का, तो हम इस इक्वेशन से, इसके सॉल्यूशन की इक्वेशन से हम energy of anharmonic oscillator calculate कर सकते हैं। अब इसमें एनर्जी ऑफ वाइब्रेशन जो आता है, एनहार्मोनिक वाइब्रेशन, हार्मोनिक नहीं एनहार्मोनिक, वो बराबर रहता है वी, ये छोटा वी है, plus one by two H nu E minus V, फिर से वी, फिर प्लस वन बाई टू इसका होल स्क्वायर, फिर H nu E X E. अब ये मैं बताऊंगा, इसको प्लस यहाँ से इसका क्यूब भी कर सकते हैं सो ऑन, लेकिन जितना आप ये जाएंगे ना, ये वाले, ये वाला, ये वैल्यूज़ जो है ना ये बहुत छोटे रहते हैं, ये मैं बताऊंगा कैसे, इसका सिग्निफिकेंस भी बताऊंगा मैं। अब देखो इसमें जो ई है ना, it is energy of vibration, V जो है ये वाइब्रेशनल क्वांटम नंबर जो हमने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है, एच आपको मालूम है ये प्लैंक्स कांस्टेंट है, राइट, और न्यू ई जो है, न्यू ई इसको हम बोलते हैं equilibrium frequency of anharmonic oscillator, यानी Anharmonic Oscillator की इक्विलिब्रियम फ्रीक्वेंसी है न्यू ई, ये याद रखना, ठीक। न्यू ई यहाँ पे भी, यहाँ पे भी, लेकिन यहाँ पे न्यू ई के साथ में और एक चीज़, अ, मल्टीपल है, that is chi E. Chi E जो है ना, ये मॉलिक्यूल की एनहार्मोनिसिटी बताता है हमें, इसको बोलते हैं हम एन हार्मोनिसिटी कांस्टेंट। और ये जो है ना, ये एन हार्मोनिसिटी कांस्टेंट, इसका कोई डायमेंशन नहीं है, डायमेंशन लेस है। लेकिन जब हम इसको इसके साथ में मिला देते हैं, फ्रीक्वेंसी के साथ में मिला देते हैं, तो इसका डायमेंशन बनता है पर सेकेंड। और अगर आप वेव नंबर के साथ में मिला देंगे तब ये पर सेंटीमीटर बन जाएगा, ठीक है। और ये एनहार्मोनिसिटी कांस्टेंट किसके बराबर रहता है, इसको हमने यहाँ पे दिखाया है, ये बराबर रहता है जीरो पॉइंट एनर्जी यानी E zero divide by four into D. D जो है ना ये डिसोसिएशन एनर्जी है, डी इज डिसोसिएशन एनर्जी। और ई जीरो जो है, E zero it is zero point energy, Z P लिखा मैंने। और इसका वैल्यू जो रहता है, एक्स का वैल्यू, एक्स यानी चाहे ई का value, it it ranges from zero point one to zero point zero zero one. और एवरेज में लेते हैं हम, एवरेज अगर हम लेंगे ना तो हम ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन लेते हैं इसका वैल्यू। समझ में आया? क्लियर? तो एवरेज में हम ये लेते हैं ये वैल्यू। तो यहाँ तक ये हो गई इक्वेशन। अब हम इस इक्वेशन के ऊपर कुछ चीज़ें अप्लाई करेंगे। हम देखेंगे ये जो इक्विलिब्रियम फ्रीक्वेंसी है, एनहार्मोनिक फ्रीक्वेंसी, इस फ्रीक्वेंसी में और नॉर्मल फ्रीक्वेंसी में क्या फ़र्क है वो हम देखेंगे, ठीक है। यानी हम इनको कंपेयर करेंगे तब हमें पता चलेगा ये क्या है, वरना ये पता नहीं चलेगा, ठीक है। अब ये है हमारे पास में अभी तक का इक्वेशन जो हमने आ, किया था ना, उसमें हमने देखा था एनर्जी जो रहता है वो एनर्जी बराबर रहता है इसके, आ, एक मिनट रुको, हम्म, थोड़ा बहुत आ गया। एनर्जी बराबर था V plus one by two H mu E nu E minus V plus one by two square H nu E X E. इसका जो ना ये इसका इनसिग्निफिकेंट वैल्यू है। तो एक्स ई का जो वैल्यू है ना ये कब बढ़ता है, जब ये वी बढ़ता है, ठीक है, कि यानी ये जो फ्रीक्वेंसी है ना ये जब इंक्रीज होती है, जब ये बढ़ता है। क्लियर? मैं बताऊंगा कि इसकी जो वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसी वो जब बढ़ती है, या मैं ऐसा बोलूँगा जब when we increases, यानी vibrational quantum number increases, V increases, यानी जब ये जो है ना पैराबोला से ऐसे चला, यहाँ यहाँ इस एरिया में जब चला जाता है तब एनहार्मोनिसिटी कांस्टेंट का जो सिग्निफिकेंस है वो बढ़ जाता है। क्लियर? और लोअर वैल्यूज़ के लिए जब इसका वैल्यू लो है, for lower values, lower values of V, इसकी जो सिग्निफिकेंस है वो ज़्यादा नहीं है। X E does not have much significance. इस तरह से ये पूरी जो, ये जो पूरी टर्म है इसका भी सिग्निफिकेंस कम हो जाता है। ये मैं यहाँ पे लिखूँगा, ये पूरी टर्म का जो सिग्निफिकेंस है कम हो जाता है लोअर वैल्यूज़ पे, यानी यहाँ से यहाँ तक इसका सिग्निफिकेंस नहीं है, इसका सिग्निफिकेंस इसके ऊपर बढ़ जाता है, यानी जब मॉलिक्यूल में एनहार्मोनिसिटी आती है, ये याद रख लेना, ठीक है। तो ये बहुत ही सिंपल सा कंसेप्ट है, लेकिन आप लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है। अब हम देखेंगे इस ये जो फ्रीक्वेंसी है और जो हार्मोनिक ऑसिलेटर की फ्रीक्वेंसी है, नॉर्मल फ्रीक्वेंसी, उसका हम कंपैरिजन करेंगे। यानी हम ये फ्रीक्वेंसी, मैं लिखूंगा कंपेयरिंग, कंपैरिजन लिखूंगा मैं, comparison between mu and mu E, ठीक है। ये Anharmonic Oscillator की इक्विलिब्रियम फ्रीक्वेंसी है, ये जो है ये हार्मोनिक ऑसिलेटर की फ्रीक्वेंसी, इन दोनों में डिफरेंस देखेंगे क्या है, थोड़ा सा आप बर्दाश्त कर लो बस। इस इक्वेशन को है ना, इस इक्वेशन को मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ। देखो यहाँ पे ये चीज़, ये चीज़, ये चीज़, ये दोनों में कॉमन है, ठीक है, दोनों में कॉमन है, इवन कि ये भी कॉमन है, ये यहाँ तक कॉमन है। तो मैं फिर इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ, देखो यहाँ पे लिखूंगा, ये आएगा बराबर E V is equal to V plus one by two H mu E, ये निकाल दिया कॉमन, ठीक है। अंदर क्या रहा, देखो इस पूरे के बदले में लिखेंगे वन, क्योंकि ये पूरा निकाल दिया तो वन इंटू this करेंगे तो वापस इधर ये आएगा वन, और ये रह गया माइनस। ये देखो ये स्क्वायर है यहाँ पे, है ना, हमने, हमने इसमें से एक निकाल दिया, V plus one by two एक निकाल दिया, एक तो बाकी रह गया, मैं लिखूंगा यहाँ पे रहेगा one V by one plus two, right, इतना रह गया, एक निकाल दिया हमने यहाँ पे बाहर कॉमन, इनटू रहेगा, ये भी निकाल दिया बाहर, ये भी निकाल दिया बाहर, यहाँ पे रहेगा इनटू this, into चाई ई बोलूँगा मैं, रहेगा, राइट। यहाँ तक तो क्लियर है, यहाँ तक कोई टेंशन नहीं है आप लोगों को, ठीक। देखो यहाँ तक ये जो है ना, ये वाला, ये, ये टर्म, ये हमने कॉमन निकाला था, कॉमन। अब हम कंपेयर करेंगे हार्मोनिक ऑसिलेटर और Anharmonic Oscillator. अगर मैं हार्मोनिक ऑसिलेटर लिखूं, ऑसिलेटर, उसकी जो एनर्जी आए, एनर्जी है वो बराबर आती है V plus one by two H nu, इसी के बराबर आती है ना, ये हमने इससे पहले पढ़ा है। देखो इसकी वाइब्रेशन एनर्जी, Anharmonic Oscillator की वाइब्रेशन एनर्जी इसके बराबर आती है, हार्मोनिक ऑसिलेटर की वाइब्रेशनल एनर्जी इसके बराबर आती है। अब हम इनको अगर कंपैरिजन करेंगे, ये, ये एनर्जी, ये एनर्जी, ठीक है, तो इस एनर्जी के बदले में लिखूंगा मैं ये, चलेगा ना, देखो E V is equal to this, E V is equal to this. हम सिर्फ ये कर रहे हैं, कंपेयर कर रहे हैं कि हार्मोनिक और एनहार्मोनिक में क्या क्या फ़र्क है। तो हम इस एनर्जी के बदले में, इसके बदले में हम लिखेंगे ये V plus one by two h nu. मैं लिखूंगा यहाँ पे एनर्जी के बदले में यहाँ पे V plus one by two h nu, right. ये बराबर आएगा V plus one by two h nu E into one minus V plus one by two, ठीक, और चाई ई इसी के बराबर आएगा ना। ये हमने देख लिया। ये वाली इक्वेशन को गौर से देखो आप, इसमें हम देखेंगे क्या क्या चीज़ कॉमन है और वो हम कट कर देंगे, ठीक है। इसको देखो पहले, देखो इसमें v plus one by two h, यहाँ पे v plus one by two h, यहाँ पे म्यू न्यू है, यहाँ पे न्यू ई है। न्यू ई और न्यू ये आपस में बराबर तो नहीं होंगे, लेकिन ये तो बराबर है, ये और ये कट कर दो। अब क्या रह गया यहाँ पे, अब रह गया यहाँ पे nu is equal to nu E. मैं लिखूंगा यहाँ पे therefore nu is equal to ये वाला न्यू, ये बराबर आएगा nu E into one minus, ठीक है, v plus one by two x E या चाई ई। ये हमारी इक्वेशन है, ये फाइनल इक्वेशन है। इसको मैं थोड़ा सा मॉडिफाई भी कर दूँ, यानी वापस लिख दूँ तो ये बन जाएगा nu is equal to nu E into one हो गया न्यू ई माइनस ये v plus one by two into nu E chi इसी के बराबर आएगा। देखो ये जो है ना, ये हम पूरे इसको मल्टीपल करेंगे तो ये बन, बन जाएगा। अब इसका मतलब ये हुआ कि न्यू जो है, न्यू यानी हार्मोनिक ऑसिलेटर की जो फ्रीक्वेंसी है, ये न्यू ई के Anharmonic Oscillator की फ्रीक्वेंसी के बराबर तब बनेगा जब हम Anharmonic Oscillator की फ्रीक्वेंसी में से कुछ माइनस कर देंगे। इसका मतलब ये बड़ा है, इसमें से जब कुछ घटाएंगे तब ये इसके बराबर बनेगा। समझ में आया ना, क्लियर। तो इसका मतलब देयरफॉर, मैं बोलूँगा ऐसा, देयरफॉर ये जो फ्रीक्वेंसी है, ये वाली फ्रीक्वेंसी छोटी है, ये वाली फ्रीक्वेंसी बड़ी है। समझ में आया ना, ये बड़ी है, जब इसमें से कुछ कम कर देंगे तब जाके इसके बराबर बनेगा। तो मैं बोलूँगा फिर nu is less than nu E in all cases, ठीक है, समझ में आया ना। या कुछ भी हो, ये फ्रीक्वेंसी जो हार्मोनिक ऑसिलेटर की फ्रीक्वेंसी इस फ्रीक्वेंसी के से छोटा ही रहता है। यानी मैं कहूँगा कि mu harmonic is always less than less than mu यानी mu anharmonic mu anharmonic. ये हमेशा दिमाग में बिठा देना। क्लियर? जो म्यू ई है यानी Anharmonic Oscillator की फ्रीक्वेंसी वो हमेशा हार्मोनिक ऑसिलेटर की फ्रीक्वेंसी से ज़्यादा रहता है, यानी उसके कॉरस्पॉन्डिंग जो हार्मोनिक ऑसिलेटर की फ्रीक्वेंसी होगी उससे वो हमेशा रहेगा, क्योंकि तभी तो वो ब्रेक हो जाएगा ना। कोई भी मॉलिक्यूल को अगर हम कम फ्रीक्वेंसी देंगे, यानी कम एनर्जी देंगे, यानी कम वाइब्रेशंस कराएँगे, तो वो हार्मोनिकली बिहेव करता है इंटरमीडिएट एनर्जी लेवल्स पे। ये हमने इससे पहले डिस्कस किया। लेकिन जब हम ज़्यादा एनर्जी देंगे, ज़्यादा वाइब्रेट करेंगे, तो वो बिहेव करेगा एनहार्मोनिकली। क्लियर? तो मैं ये बोल सकता हूँ कि एनहार्मोनिक मोशन के लिए, या मैं बोलूँगा सिंपली एनहार्मोनिक फ्रीक्वेंसी जो रहती है, एनहार्मोनिक फ्रीक्वेंसी वो हमेशा हार्मोनिक फ्रीक्वेंसी से ज़्यादा रहेगी। या दूसरा मतलब यह है कि फ्रीक्वेंसी अगर हम ज़्यादा देंगे मॉलिक्यूल को, या अगर हम एनर्जी देंगे ज़्यादा मॉलिक्यूल को, तो वो एनहार्मोनिसिटी की तरफ जाता है। लेकिन अगर हम कम एनर्जी देंगे तो वो हार्मोनिक एरिया में रहता है। समझ में आया ना? तो this was all about Anharmonic Oscillator, इसकी एनर्जी वगैरह और फ्रीक्वेंसी वगैरह कैसी रहती है। तो आने वाले लेक्चर्स में हम इसके सिलेक्शन रूल और बाकी कुछ कॉन्सेप्ट्स पढ़ेंगे। I hope यहाँ तक आपने, आप लोगों ने एंजॉय किया होगा, ठीक है। तो अच्छे से पढ़ाई करो और मेरी चैनल को Share भी किया करो, सब्सक्राइब फ्री में है, इसमें कोई पैसा नहीं लगता, सब्सक्राइब किया करो, ठीक है। और साथ साथ में लाइक भी किया करो अगर अच्छा लगे तो। चलो आज बाय।